हाय फ्रेंड्स, क्या आपको भी व्हाइट सॉस पास्ता खाना बहुत ज़्यादा पसंद है? तो आज मैं व्हाइट सॉस पास्ता इतनी यूनिक रेसिपी से बना रही हूँ जो आपने पहले नहीं देखी होगी। इसके लिए मैंने मैदे, आटा या मिल्क किसी भी चीज़ का यूज़ नहीं किया है। बस पाँच से दस मिनट में बन करके रेडी हो जाएगी। ये इतनी सुपर डिलीशियस और क्रीमी बनती है कि अगर आप इसे एक बार बनाएंगे तो आप इसके फ़ैन हो जाएंगे। मैं हमेशा इसी रेसिपी को फॉलो करके पास्ता बनाती हूँ और मेरे घर में ये सबको बहुत ज़्यादा पसंद है। तो चलिए देखते हैं इस मज़ेदार से रेसिपी को मैंने कैसे बनाया है। तो इसके लिए मैं सबसे पहले ले रही हूँ Sweet Corn. ये फ्रेश वाले Sweet Corn है जो मार्केट में बहुत ही ईज़िली अवेलेबल होते हैं। आप भी कोशिश करें कि फ्रोज़न वाले ना ले करके फ्रेश वाले लें। अब मैं कुछ सब्जियाँ कट कर ले रही हूँ, जिसमें मैंने लिया है Green, Red और Yellow Bell Pepper, थोड़े से गाजर और थोड़े से Baby Corn. आपको जो भी सब्जी पास्ता में पसंद है आप अपने हिसाब से उन सब्जियों का यूज़ कर सकते हैं। मैंने साथ ही में चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ली हैं और इसे बारीक काट लिया है। अगर आप लहसुन नहीं डालना चाहते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। पास्ता बॉईल करने के लिए पानी बिल्कुल गर्म है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ पास्ता, थोड़ा सा नमक और एक चम्मच तेल। तेल डालने से पास्ता आपस में चिपकेगा नहीं और बहुत अच्छी तरीके से बॉईल हो जाएगा। साथ ही दूसरी तरफ मैं Sweet Corn को भी बॉईल कर ले रही हूँ। इसे मैंने लगभग 10 मिनट पकाया है। पास्ता बहुत अच्छी तरीके से बॉईल हो गया है और पास्ता बॉईल करने टाइम हमें ये ध्यान रखना है कि इसे ओवर कुक ना करें। अगर ये ओवर कुक हो जाएगा तो इसका टेस्ट ख़राब हो सकता है। Sweet Corn प्रॉपरली बॉईल हो चुका है और अब मैं इसे इस तरीके से कट कर ले रही हूँ। ध्यान रहे अगर ये बहुत ज़्यादा गर्म रहा तो आपके हाथ भी जल सकते हैं। और अब मैंने इसके एक एक दाने अलग कर लिए हैं। मैंने पैन में थोड़ा तेल गरम किया और इसमें डाला एक चम्मच Butter. मैंने वेजिटेबल Oil का यूज़ किया है, आपकी जो मर्ज़ी आप उस तेल का यूज़ कर सकते हैं। लहसुन और मिर्ची को लगभग मैंने आधे मिनट फ्राई किया और अब बाकी की सब्जियां मैं इसमें एक एक करके डाल दूँगी। मैंने तीनों Bell Peppers Red, Green और Yellow एक साथ डाल दिया है और अब मैं इसे लगभग एक से दो मिनट फ्राई करूँगी। बात का ध्यान रखना है कि सब्जियों को बहुत ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करना है। बस एक से दो मिनट फ्राई करने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ कटे हुए गाजर और कटे हुए Baby Corn. साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक और मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है और अब इसे ढक कर मैं पकने के लिए छोड़ दूँगी। बस दो से तीन मिनट मैंने इसे ढक कर के पकाया है और ये बिल्कुल रेडी है। इससे ज़्यादा हमें इसे फ्राई नहीं करना है। बस हमें इतना ही फ्राई करना है कि सब्जियों का जो क्रंच है वो बना रहे। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ पास्ता। तो आप देख रहे हैं ना, ये पास्ता बहुत अच्छी तरीके से बॉईल हुआ है, इसके एक एक दाने अलग हैं।
इसी के साथ मैं डाल रही हूँ बॉइल्ड Sweet Corn और आधी छोटी चम्मच काले मिर्च का पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरे का पाउडर। बस मैंने इतना ही मसाला इसमें यूज़ किया है। पास्ता में इससे ज़्यादा मसाले यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब मैं इसमें डालूँगी सीक्रेट इंग्रेडिएंट, जी हाँ, जो है क्रीम। तो मेरे पास एस्डा का फ्रेश डबल क्रीम अवेलेबल है। आपको जो भी क्रीम आसानी से मिल जाए, जैसे अमूल वगैरह का या फिर किसी भी और ब्रांड का, आप उसका यूज़ आसानी से कर सकते हैं। और अगर डबल क्रीम है तो उसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आएगा। बस यही है सीक्रेट। तो इसे अच्छे से मिलाने के बाद मैंने इसे लगभग दो से तीन मिनट ढककर पकने के लिए छोड़ दिया है। इसे मैंने लो फ्लेम पे पकाया है, जिससे क्रीम जलेगा नहीं और बहुत ही अच्छी तरीके से पास्ता में मिल जाएगा। ये जितनी अच्छी तरीके से पास्ता में मिलेगा ना, उसका स्वाद उतना ही अच्छा आएगा। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ वीगन Mayonnaise. मैं वेजिटेरियन हूँ तो मैं एग वाले Mayonnaise का यूज़ नहीं करती हूँ। अगर आप जो भी Mayonnaise खाना चाहें आप वो डाल सकते हैं। अब मैं यूज़ कर रही हूँ ग्रेटेड चेडर Cheese. आपके पास जो भी चीज़ अवेलेबल हो, जैसे मोज़रेला या फिर प्रोसेस्ड, आप उसका यूज़ कर सकते हैं। वैसे चीज़ डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप डालेंगे तो इससे पास्ता का टेस्ट एनहांस हो जाता है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी सीजनिंग, ऑरेगेनो या फिर Mixed herbs और साथ ही में चिली फ्लेक्स। देखिए, ये लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा रिच, क्रीमी और डिलीशियस। तो मेरा यकीन मानिए, अगर आप व्हाइट सॉस पास्ता इस तरीके से बनाएंगे तो इसका टेस्ट गजब का आता है और लोग आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे Like करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you very much. Take care. Bye bye.